हेलो फ्रेंड्स, अगर आप काफ़ी टाइम से अपनी गाड़ी की सर्विस नहीं कराते हैं तो गाड़ी में दिक्कत प्रॉब्लम आने लगती है। सेम एसी के साथ है, अगर आप अपनी गाड़ी का एसी टाइम से सर्विस नहीं कराएँगे तो उसमें काफ़ी प्रॉब्लम आ जाती है। सबसे ज़्यादा कॉमन जो प्रॉब्लम आती है वो आती है कि गाड़ी के अंदर पानी भरने लगता है, मैट गीले हो जाते हैं, Carpet पूरा गीला हो जाता है और स्मेल भी आने लगती है गीले होने के कारण, काफ़ी गंदी स्मेल आती है। तो ये वीडियो आज पूरे उसी के ऊपर है, Carpet कैसे क्लीन करना है, बदबू ना आए और आपका एसी की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए, पानी ना आए, वो एसी की सर्विस हो जाए, कंप्लीट ये पूरी डिटेल वीडियो है। अब ध्यान से देखिए। देखिए मैं अभी इसमें क्या कर रहा हूँ, पहले तो ये चेक कर रहा हूँ कि गाड़ी में बाहर से तो पानी नहीं आया, बारिश का तो नहीं आया, एसी का ही पानी है या कहीं और का पानी है। तो मैंने एसी की यूनिट के नीचे यहाँ पे टिश्यू पेपर लगा के चेक किया कि ये पानी एसी का ही है या कहीं बाहर से तो नहीं आया या गाड़ी कहीं पानी में गई है उसका तो नहीं है। तो ये हमने चेक कर लिया, ये पानी यहीं एसी के यूनिट से आ रहा है। सबसे पहला स्टेप तो यही होता है। उसके बाद एक शॉर्टकट तरीका है, जहाँ से पानी निकलता है, ड्रेन होता है एसी का, उसमें हम पतला सा कुछ भी डाल के उसको सीख से या किसी से भी साफ़ करके देखेंगे। अगर साफ़ होके पानी निकल गया तो प्रॉब्लम सॉल्व है, लेकिन इस केस में ये सॉल्व नहीं हुआ क्योंकि काफ़ी ज़्यादा चौक होगा। तो हमने सीट इसकी निकाल ली, Carpet वगैरह पूरा निकाल लिया और Carpet को हम क्या करेंगे, बाहर धूप में प्रॉपरली सुखाएंगे पहले, कि पहले एक बार सूख जाए, उसके बाद Dryclean भी करेंगे इसका। ये हमने बाहर टंगा दिया है सूखने के लिए। और इसके बाद हम डैशबोर्ड खोलेंगे इसका, गाड़ी का। ये आप देख रहे हो पानी का कितना है इसमें। ये हमने डैशबोर्ड खोलना चालू कर दिया है। और डैशबोर्ड जब खोलते हैं तो काफ़ी ध्यान देना पड़ता है क्योंकि इसमें काफ़ी वायरिंग होती है, काफ़ी इलेक्ट्रॉनिक आइटम होते हैं, तो और याद भी रखना होता है कौन सा वायर किस चीज़ का है, कहाँ से निकाला है, उसको वापस उसी जगह लगाना चाहिए, वरना काफ़ी लाइट आ जाती है इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में, फिर वो फिर से डैशबोर्ड खोलना ना पड़े। अभी हम देख रहे हैं कि हमने बाहर से ही इसमें थोड़ा सा देख लिया है कि कूलिंग कॉइल काफ़ी चौक है, आपको दिख रही होगी वीडियो में। तो अब क्या करेंगे हम, इसकी यूनिट बाहर निकाल ली है हमने। अभी यूनिट बाहर निकालने के बाद इसकी मेन है कूलिंग कॉइल, देखिए कितनी ज़्यादा गंदी है ये। इसमें चूहा भी कुछ ना कुछ इसमें आइटम लिया है, मे बी चूहे की बीट्स वगैरह भी है, काफ़ी कुछ यहाँ पे कचरा है। तो ये क्यों होता है? ये इसलिए होता है कि आपका कभी एसी फ़िल्टर जो होता है वो फट जाए या चूहे ने कुतर दे या फिर वो चोक हो जाए और आप चेंज नहीं करा रहे हो, उस कारण होता है। ये कूलिंग कॉइल की बॉडी है, इसमें आप ये छोटा सा छेद देख रहे हैं, ये होता है पानी ड्रेन के लिए। ये हो जाता है चोक और इसके कारण से क्या होता है, इस बॉडी के आसपास से के अंदर पानी गिरने लगता है। और ये आप देख रहे हैं यही छेद होता है जो बाहर ड्रेन का होता है। तो हम इसको क्या करेंगे, अब कूलिंग कॉइल जो है इतनी गंदी है, इसको साफ़ करेंगे। और मैं आपको बता भी देता हूँ कि चूहा कहाँ से आता है। ये आप देख रहे हैं, ये ये जो है ब्लोअर अंदर देख रहे हैं, ये पंखा होता है। और इसके अंदर जो बाहर से, अब मैं आपको बाहर से दिखा देता हूँ, ये जो कॉल टॉप है, इसको कॉल टॉप बोलते हैं।
जहाँ वाइपर लगे होते हैं। ये इसके पास से चूहा कुतर देता है, यहाँ से चले जाता है। अलग अलग गाड़ियों का अलग अलग सिस्टम होता है। ये वैगनार गाड़ी है, तो हम कूलिंग कॉइल अब अच्छे से साफ़ करेंगे। तो कूलिंग कॉइल साफ़ करने में भी ध्यान देना होता है कि ज़्यादा हाई प्रेशर नहीं मारना होता है, क्योंकि पतले पतले फिन्स होते हैं वो मुड़ जाते हैं, तो कूलिंग में इफेक्ट आ जाता है, क्योंकि एयर प्रॉपरली क्रॉस नहीं हो पाती वहाँ से। ये आप देख रहे हैं, इसमें ऐसे फव्वारे की तरह आपको क्लीन करना है अच्छी तरह, और इसको केमिकल डाल के भी प्रॉपर साफ़ करते हैं। ये देखो अब काफ़ी हद तक ये साफ़ हो गई है, प्रॉपर हो गई है। और हमने इसका जो बॉडी के अंदर कूड़ा था वो भी निकाल दिया है। अब इसको हम फिट कर देंगे। मेन काम हमारा यहीं तक होता है, और ये मैट भी जहाँ तक ये सूख गए हैं तो हम इसको मैट भी साथ के साथ डाल देंगे, बाकी जैसा था वैसा रीफिट कर देंगे, और फिर गाड़ी को बस स्टार्ट करना है और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व है।